नमस्कार दोस्तों एक्साम साथ में आपका स्वागत हैं इसलिए जो आने वाले बच्चे उनको फाइदा हो अपनी स्ट्राइट बना सके किस परकार से कुशन सुनके आ सकते हैं जर्म यह झाना सके लिस उसा मेरा से काईड़ आपको सकते हैं इसलिए एक सीकंऻ डिया है इसलिए लिए जिए। फेर्टो देखा लेखा वहिफुन हैं यह कोसे एक विदिया कया क्विडियू है तो मैंने दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट की कि मेरे को कॉस्चन स्प्राइब ताकि मैं उसका इनाथ सीज कर सको तो मुझे मेल पर कॉस्चन साय मैंने वही कॉस्चन सुथा कि आप लोगों के लिए वीडियो बनाएं कॉस्चन कुछ इस परकार है वाट और दे टेस्ट ओंगोर के लीट से और उसके लिए टेस्ट से श्लम टेस्ट कंसिस्टो मिटर टेस्ट वीटी से करके टेस्ट गई तो किसके लिए किया जाता है यह है इसी भी मैटेरियल का वो चाहिए आप एक्रिगेट ले लो कुछ भी कोई भी मैटेरियल है लोस के लोस एंजले तो यह भी आपको ऑप्शन को देखते ही कर सकते हो ऐसा ऐसा देखने से यह कुश्छन दुबारा रेपीट नहीं हो इस पर आ र प्रिक्स हमें याद ही होगे तो डरा से लगा जाते हैं आप त्वेंटी क्यूबिक मेटर में निकालना कोई ठाप नहीं है आप उसी पांट सो को ट्वेंटी क्यूबिक में में नमबर आ प्रिक्स पदा जाएगी नेक्स्ट कुश्चन कह रहा है कि जो रेंकाइन्स थ्योर से वो बता देते हैं जैसे नौवाल फ्रिक्शन दा ग्राउंडी दा ग्राउंडीज फेलियर यह ऐसे करके स्ट्रेट प्लेंज रिजल्ट इन पॉर्स इस आर पैलल यह सब क्या होती है हमारी रेंक हैं इस प्रिक्शन में आया होगा जहां तक मुझे यकीन है वो नौवाल फ होगी आपको कितनी हेल्फूर होगी वीडियो और आने वाले बच्चों के लिए धियान रखते हैं वो वीडियो जुरूर देखें ताकि आप लोग असानी से क्वेशिन कर पाएं हमेशा एंवर गाल सकते हैं और यह क्वेश्चन ने रिपीट किया है हर साल मैक्सिमुम रिपीट होगे है आपको कुछ पूर्ब्लम सा गे थी पीच में तो जिस कारण से मैं सौंप वीडियो को क्या कहते हैं हमारे सौंप के कोश्चन है इसको हम गेस्ट और क्रेस्का थे जी टी थे लोड़ी कि दोस्तों अभी तुम्हें वीडियो नहीं बना पाया लेकिन आने वाले टाइम में जो ऐसे सी मीन्स की जब त्यारी कराई जाएगी तो उसमें मैं भी बताऊंगा कि इन सारी फ्योरी को याद कैसे किया जाएगा असानी से हमें कैसे याद रहे ताकि आप लोग बूले ना प्रोवाइड कराया था आपको और यह नियर अबाउट 0.60 वाटर रिक्वाइमेंट होता है एलोंगेशन ऑप टू स्टील बारी इस फोर रेशो सेवन यांग मोडलास रेशो विल भी इलोंगेशन दी यूए आपको टू स्टील बार्स की जोगी किसमें है और यांग मोड वाटर दिस्ट्टिबूशन डिसाइन इस बेस्ट ऑन डेली और आरली ऐसा कुछ पुछन आया वाटर डिस्ट्टिबूशन से भी जोच्टिप्शन पूछन की होगी किस पर प्रकार उन्होंने बेज़ यह तैरेक्ट मेरे पूए पीपिटी तीयार मिले और कहां इसको बत नेट एरिया तो उसको डेट्चिन और पोल्स करते हैं अगर ऑप्सिन में ऐसे कुह आता है तो यह डैर्यक्त है कर सोने की ट्रेपिक वोल्यूम स्टलिप्लीकिशन का अधिक वोल्यूम किस किस का मुटिप्लिकिशन है किस ट्रेफिक क्षिज्ट का और इसने इरिगेशन में डेल्टा प्रोब्लम दिये इक निमेरिकल दिया तो नहीं आए तो मैं साधे आपको करके दा दे तक किस परकार से इसको जेहना है तो यह वैद रोक से कारण रेसिडियूट तो यह वैदर इसिस्टेंस वैदर परपोर्शनल रेसिटेंस किसके परपोर्शनल होती है यह कुछिन तर ने स्टील से फॉशिन उठाए तो जहां तक देखे ढाए है दोस्तों काफी इतना मॉडरेट लेवन कह सकता हूं ऐसे से जहीं गई विच ओफ द फॉलॉइंग इस आ रिटार्डर सेंटु सेंगोशन हमने अपनी मैंने मेरी वीडियो में कवर किया है यह रिपीटेशन में भी आया है लास्ट ट्वल विए जिनों ने देखे हैं ध्या लिटेशन में वाटर सप्लाइए डिस्ट्रीशन में की बात कर रहा है कर वेच्छन और करेक्शन पूर टू किलो मेंटर जिनोंने मेरी वीडियो सर्वी की देखे हो तो मैंने वहां पर पॉमला भी दिया था कर वेच्छन का दी स्क्वेर बाइट पूर नमारिकल दिया होगा आप लोगों के इसाफ से वेच्छन को बने कोश्षण पर दिख सकते हैं यह यह ए सब्सेन में कुछ हो सकता है नहीं पता उसने options में sediment free rocks physical properties के साफ से मुझे रोग से मैंने जब मेरी stones की video बनाई है वहाँ पे टेबल दिया था और कहा था कि इसको इससे question हर बार आते हैं दोस्तों इस बार भी आगे तो आपके लिए यह helpful है next है the number of modular bricks required for one cubic meter of brick machinery कितनी modular brick की जूर्थ पढ़ती है वन क्यों यहां modular brick की बात हो रही है दोस्तों तो यह modular brick की लिए निकालने के लिए one meter cube divided by modular brick का तो वो नियरा बाउट पांस हो गया आज पास यह कहा रहा कि strength of cement after seven and 28 days ऐसे यह question मैं ने पहले भी cover किया था मेरी वीडियो में यह कह रहा कि तो seven after seven days और 28 days जो strength of cement होती है उसका ratio का है वो ratio यहां पर बताने की बात कर रहे एक्सेस alumina in brick causes जब alumina access में प्रेजेंट हो तो क्या काज करता है यह भी question हम अपनी वीडियो में देख चुके है वो एक्सेस alumina responsible as shrinkage और वार्पिंग के लिए size of modular brick आपको बते है साइज किया है हर बार question repetition में रहा है तो यह बताने के जो है नाइटीन इंटू नाइन इंटू नाइन सेंटीमेटर और question जो है वो है regarding buckling behavior of fixed and pre-column है जो प्री कोलम का जो buckling behavior है उससे regarding है next question deflection in helical spring area under stress strain curve up to fracture क्या होता है हम total toughness बोलते हैं इससे तो यह question आप समसे हो सॉम से minimum edge distance in riveted corrections की बात हो रहा है तो स्टील से question है property same in all directions तो क्या होती है वो आइसोटोबिक दोस्तों यह questions मेरे पास बेजे गए थे तो मैं इनको discuss कराओ किस परकार का paper आ रहा है आप इनमें से देख सेंगा next question है change into part rating bearing यह पक्का कोई numerical आया होगा जिसमें whole circle पेरिंग की value दी होगे और उसको quadrating bearing में मैंने जब surveying की जो लास्ट वीडियो बनाई है इतने वीडियो में नुमेरिकल बहुत सारे की है बहुत असान नुमेरिकल होगा यह find out maximum hourly demand maximum hourly demand यह भी एक numerical होगा तो यह values नहीं है तो उस तो करके लिए करता है option के हिसाब से देखना पड़ेगा वैसे वन इस तुवन सिमेंट वन लाइम और वन शिक्स हो सकता है बाकि कोश्चन पर डिपेंडेंडेंट है दूस्तों नेक्स कहरें सिमेंट स्ट्रेंथ इस इंक्रीज विद टाइम और डिक्रीज विद टाइम आफ्टर वन करते हैं कि यहां से हमें यह आईडिया आजाता है कि वह उन्होंने कवर अप क्या रिप्लूमा बेस लेवन है इस से ज़्यादा लेवल अए नहीं मोडरेट लेवल कर सकते हैं और और वरfire के आटाँर हो सकते हैं और जिन्हों को यह वीडियो पसंद आई है वो लाइक ज़रूर करें और जिन्हों ने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं कैशे सब्सक्राइब करें और गंटी का आइकन जिरूर दबाए ताकि आने वाली वीडियोस का नॉटिकेशन आपको चल्से चल्द मिले